Supreme Court के सख्त तेवरों के बाद महाराष्ट्र की शिंदे सरकार में घबराहट दिखाई दे रही है। विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर ने भी सोमवार से विधायकों की अयोग्यता पर सुनवाई करने की तैयारी कर ली है। तो इस बीच अचानक गृह मंत्री अमित शाह की सीएम शिंदे और फडणवीस के साथ हुई गुप्त बैठक की खबर भी सामने आ गई है। तो आखिर शिंदे सरकार को किस संकट की मिल रही है आहट, देखिए ये रिपोर्ट।
Eknath Shinde की कुर्सी जाने वाली है। विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर शिंदे की अयोग्यता के जिस मामले में सुनवाई कर रहे हैं, उसका फैसला वो शिंदे के खिलाफ देने वाले हैं। Supreme Court के सख्त निर्देश के बाद अब ये तय हो गया है कि विधानसभा स्पीकर का फैसला जल्द आने वाला है। Supreme Court ने उद्धव गुट की याचिका पर विधानसभा स्पीकर को जल्द ही नियमों के अनुसार फैसला देने को कहा है और फैसला शिंदे के खिलाफ आ रहा है, ये तय माना जा रहा है। इसके संकेत तभी मिलना शुरू हो गए जब Supreme Court के निर्देश के फौरन बाद विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर, जो बीजेपी विधायक भी हैं, वो दिल्ली पहुंच गए थे और पार्टी के वरिष्ठ नेताओं से मिलकर वापस मुंबई लौटे। नार्वेकर के मुंबई लौटते ही गृहमंत्री अमित शाह मुंबई पहुंच गए। मुंबई में शाह ने कुछ देरी के अंतर पर राज्य के सीएम Eknath Shinde और डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस के साथ बंद कमरे में बैठक की। पहली बैठक डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस के घर पर हुई, दूसरी बैठक राज्य सरकार के वीआईपी गेस्ट हाउस में हुई। खास बात यह है कि इस चर्चा में उप मुख्यमंत्री Ajit Pawar शामिल नहीं थे। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह के मुंबई में होने के बावजूद Ajit Pawar अपने गृहनगर बारामती में थे, जिसके बाद साफ संकेत मिल गए हैं कि यह बैठक शिंदे की अयोग्यता के मुद्दे को लेकर हुई थी। ऐसे में अब शिंदे के साथ 16 विधायक तो अयोग्य घोषित होंगे ही, साथ ही उनके साथ आए दूसरे 24 विधायक भी पलटी मार सकते हैं। ऐसे में महाराष्ट्र में एनडीए को अपनी सरकार बचाने में भी संकट दिखाई दे रहा है। db live ki report.